नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्वास्थ्य विभाग में तीन हज़ार नौ सौ पैंसठ पदों पर होगी भर्ती। राज्य के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए स्वास्थ्य विभाग बड़े पैमाने पर चिकित्सा व चिकित्सा कर्मियों की नियुक्ति करेगा। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह के अनुसार विभाग की ओर से राज्य में फिलहाल तीन हज़ार नौ सौ पैंसठ पदों पर नियुक्ति की तैयारी की गई है। इसमें एएनएम के उन्नीस सौ पचासी रिक्त पदों पर बहाली के अलावा एक सौ चौंतीस प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में चिकित्सक एवं पैरामेडिकल के उन्नीस सौ अस्सी पदों पर नियुक्ति की जाएगी। अपर मुख्य सचिव ने बताया है कि राज्य के एक सौ चौंतीस प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के लिए चिकित्सक एवं पैरामेडिकल कर्मियों के उन्नीस सौ अस्सी पदों के सृजन का प्रस्ताव प्रशासी पदवर्ग समिति को भेजा गया है। प्रशासी पदवर्ग समिति के पद सृजित होने के बाद चिकित्सक व पैरामेडिकल के इन पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। इकतीस मार्च तक अपने पैन कार्ड को आधार से करें लिंक। अगर आपने अभी तक अपने आधार कार्ड से पैन कार्ड को लिंक नहीं किया है तो फटाफट ये काम कर ले, क्योंकि लास्ट डेट बेहद नज़दीक है। बता दें, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अनुसार आप इकतीस मार्च तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। जो लोग अनजान हैं उनके लिए 2017 में सीबीडीटी ने घोषित की सभी भारतीय नागरिक को अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना होगा। यह कदम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को किसी भी प्रकार की टैक्स चोरी का पता लगाने के अनुमान देता है और यह मल्टीपल पैन कार्ड जारी करने को भी कम करने में भी मदद करता है, क्योंकि कई लोग सरकार को धोखा देने के लिए कई सारे पैन कार्ड बनवा लेते हैं। होली और शब ए बारात पर कई जिलों में बढ़ाई गई सुरक्षा व्यवस्था। राज्य में इस बार होली व शब ए बारात एक ही दिन होने के कारण राज्य में विधि व्यवस्था का संधारण Jharkhand पुलिस प्रशासन के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। विधि व्यवस्था के मसले पर थाना व इससे ऊपर के सभी स्तर पर शांति समितियों की बैठक हो रही है और सभी समुदाय के लोगों से आपसी सौहार्द के साथ त्यौहार मनाने का आग्रह किया जा रहा है। बता दें, पुलिस मुख्यालय के आदेश पर अभी से ही सभी जिलों में पुलिस अलर्ट मोड पर आ गई है। होली व शब ए बारात के दौरान विधि व्यवस्था संबंधित कोई परेशानी न हो, इसके लिए राज्य में करीब पाँच हजार अतिरिक्त बलों की तैनाती की जा रही है। इसमें साढ़े चार हजार जवान लाठी वाले हैं। इसके अलावा छह कंपनी रैपिड एक्शन पुलिस को भी तैनात किया जा रहा है। Jharkhand के गांवों में ड्रोन सर्वे पर प्रतिबंध पर सीएम को दी बधाई। Jharkhand के खूंटी जिले में पांचवीं अनुसूची क्षेत्र प्राविधानों का उल्लंघन कर कराए जा रहे ड्रोन सर्वे और जमीन के डिजिटल सर्वे पर रोक लगाकर Jharkhand सरकार ने जनभावनाओं का सम्मान किया है। यह कहना है ऑल इंडिया पीपुल्स फोरम का। Jharkhand इकाई की ओर से जारी बयान में इसके लिए मुख्यमंत्री Hemant Soren को धन्यवाद दिया गया है। आरोप है कि आदिवासी बाहुल्य खूंटी जिले में पांचवीं अनुसूचित क्षेत्र के प्रावधानों का उल्लंघन कर केंद्र सरकार और जिला प्रशासन द्वारा जबरन ड्रोन सर्वे तथा जमीन का डिजिटल सर्वे कराया जा रहा था।
Jharkhand के मॉडल स्कूलों में हैप्पी करिकुलम लागू। मुख्यमंत्री Hemant Soren सरकारी स्कूलों में ड्रॉप आउट की समस्या को दूर करने और निजी स्कूलों की तर्ज पर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने की पहल में लगे हुए हैं। वहीं सरकारी स्कूलों के बच्चों को समाज के प्रति जिम्मेदारी का एहसास कराने एवं भावनात्मक रूप से जोड़ने के लिए हैप्पी करिकुलम लागू किया है। इधर जिला स्तर पर 80 मॉडल स्कूलों की आधारभूत संरचना पूरी हो रही है। दिसंबर 22 तक इसका निर्माण पूर्ण हो जाएगा। शेष 325 मॉडल स्कूलों की आधारभूत संरचना के निर्माण हेतु जल्द निविदा की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। Jharkhand के सात लाख बच्चों के जैक मैट्रिक इंटर परीक्षा पर ग्रहण। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक की मैट्रिक व इंटर परीक्षा की तैयारी पर ग्रहण चढ़ता जा रहा है, जिसके बाद मैट्रिक इंटर परीक्षा के करीब सात लाख परीक्षार्थियों की किस्मत जैक की तैयारी पर टिकी है। बता दें, बोर्ड परीक्षा 24 मार्च से आयोजित होने जा रही है और इसे लेकर जैक की ओर से अभी तक बोर्ड की बैठक नहीं हो पाई है, जिससे परीक्षा संबंधी तैयारी पूरी नहीं हो सकती है। यहाँ तक कि परीक्षा संबंधी बजट को लेकर भी कोई अहम फैसला नहीं हो पाया है। बोर्ड परीक्षा को लेकर नीति निर्गत कोई निर्णय नहीं लिया जा पा रहा है। जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो बताते हैं कि जब तक बोर्ड की बैठक नहीं होती तब तक सभी निर्णय लेने में समय लगेगा। बैठक के बिना परीक्षा को लेकर बजट का निर्धारण नहीं हो पा रहा है। कोरोना नियमों का पालन करते हुए होली मनाएँ। Ranchi जिला प्रशासन ने शहर के लोगों से आपसी भाईचारा और सौहार्दपूर्ण तरीके से होली और शब ए बारात मनाने की अपील की है। शनिवार को Ranchi समाहरणालय में जिला शांति समिति की बैठक में उपायुक्त छवि रंजन और एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने कोरोना गाइडलाइन के अनुसार त्यौहार मनाने की अपील की। बैठक में शांति समिति के सदस्यों ने भी अपने विचार रखे। इसके बाद प्रशासन ने उनके अनुसार व्यवस्था बनाने की बात कही। उपायुक्त ने कहा कि कोरोना फिर से अपना फन उठा रहा है, ऐसे में आवश्यक है कि हम सावधानी बरतें। उन्होंने होलिका दहन, शब बारात और होली में लोगों से यथासंभव घर में रहकर इबादत करने और होली मनाने की अपील की। Jharkhand में विधवा विलाप, लड़कियों की तरह मत रोओ, चूड़ी पहन लो जैसे शब्दों पर लगेगी रोक। Jharkhand में अब चूड़ी पहन लो, लड़कियों की तरह मत रोओ और विधवा विलाप जैसे शब्दों के इस्तेमाल पर रोक लगाई जाएगी। कांग्रेस विधायक पूर्णिमा नीरज सिंह ने महिला एवं बाल विकास विभाग के बजट पर चर्चा के दौरान स्पीकर रविंद्रनाथ महतो से यह मांग की है। विधानसभा में महिला व बाल विकास विभाग के लिए सत्तावन सौ बयालीस करोड़ की अनुदान मांग पारित हो गई है। पूर्णिमा ने कहा कि महिलाओं को बराबरी का अधिकार नहीं चाहिए, महिलाओं को अपॉर्चुनिटी चाहिए। सदन में सभी सदस्यों के द्वारा इस तरह की भाषा का इस्तेमाल नहीं करने की मांग पूर्णिमा नीरज सिंह ने की।
हाई कोर्ट के जज एसएन पाठक ने महिला सशक्तिकरण का दिया मंत्र। Jharkhand हाई कोर्ट के जज डॉक्टर एसएन पाठक ने कहा कि आज की तारीख में महिलाएं केवल घर की शोभा नहीं बनेंगी, बल्कि हर जगह पुरुषों के साथ महिलाएं कदम से कदम मिलाकर चलेंगी। महिलाएं आत्मनिर्भर होगी तभी महिला सशक्तिकरण का सपना साकार होगा। हमारा प्रयास है कि महिलाएं आर्थिक रूप से सशक्त बने। खूंटी के बिरसा कॉलेज फुटबॉल स्टेडियम में आयोजित किसान सह विकास मेले में ये बातें कही। मेले में लाभुकों के बीच कुल पाँच पॉइंट नौ तीन करोड़ रुपए की परिसंपत्ति का भी वितरण किया गया। Jharkhand में कोरोना के पैंसठ नए केस मिले हैं, जबकि चौरानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन सौ चार है। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या अड़तीस हज़ार नौ सौ छप्पन है। Jharkhand में बनेंगे कोल्ड स्टोरेज और गोदाम। Jharkhand में प्रति वर्ष करीब 50 लाख टन सब्जियों और फल का उत्पादन होता है। धान का उत्पादन भी हर वर्ष बढ़ रहा है, लेकिन इसके रख रखाव का ढांचा अब भी कमजोर है। नतीजा नुकसान के रूप में सामने आता है। किसानों को उसकी उपज का मूल्य नहीं मिलता और विशेषकर सब्जियों, फल बड़े पैमाने पर खराब भी होते हैं। किसानों के पास अपनी उपज को अधिक दिनों तक सुरक्षित रखने की सुविधा नहीं होती। मजबूरी में वे कम कीमत पर अपने उत्पादों को बेचते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए अब सरकार का जोर कृषि क्षेत्र की आधारभूत संरचना को दुरुस्त कर उसके बुनियादी ढांचे को दुरुस्त करने पर होगा। राज्य बजट में इस पर विशेष जोर दिया गया है। यदि सरकारी योजनाएं समय पर धरातल पर उतरती है तो इसके दूरगामी परिणाम काफ़ी सार्थक होंगे। महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त करना सरकार की प्राथमिकता। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त करना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। सरकार महिलाओं को सशक्त बनाने की दिशा में काम कर रही है। इसी का नतीजा है कि हर क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बढ़ रही है। वह चाहे महिला जनप्रतिनिधि, एसएचजी, महिला श्रमिक अथवा महिला मेट हो। आलमगीर आलम प्रोजेक्ट भवन में शनिवार को महिला मेट एवं लाभार्थियों के सम्मान में आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। आलमगीर आलम ने कहा कि महिला सशक्तिकरण के लिए जरूरी है कि महिलाओं की भागीदारी हर क्षेत्र में बढ़ाई जाए। सेवानिवृत्ति लाभ का भुगतान नहीं होने पर हाई कोर्ट नाराज। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस चंद्रशेखर की अदालत में सेवानिवृत्ति लाभ नहीं मिलने के मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक रूप से कहा कि ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अधिकारियों के रवैये से सेवानिवृत्ति लाभ नहीं पाने वाले प्रताड़ित हो रहे हैं। यह मामला लंबे समय से चला रहा है। पूर्व प्रार्थी की मौत होने के बाद अब पत्नी मामले में केस लड़ रही है। ऐसे में मुख्य सचिव अपने स्तर से इस मामले को देखे ताकि बाकी राशि का भुगतान किया जा सके।
शिवानंद तिवारी और संजय सिंह लालू से की मुलाकात। डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी मामले में सजायाफ्ता राजद प्रमुख लालू प्रसाद रिम्स के पेइंग वार्ड में इलाजरत है। हर शनिवार मुलाकाती का दिन होने के कारण पेइंग वार्ड में राजनीतिक लोगों को जमावड़ा शुरू हो जाता है। बता दें, तीन लोगों को मिलने की अनुमति है, लेकिन शनिवार को सिर्फ दो लोगों ने ही राजद सुप्रीमो से मुलाकात की। मुलाकात करने वालों में राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी और Jharkhand प्रदेश राजद के कार्यकारी अध्यक्ष संजय सिंह यादव शामिल थे। लालू प्रसाद के सेहत का हाल जानने रिम्स पहुंचे शिवानंद तिवारी ने कहा कि उनके सेहत में सुधार हो रहा है। सीसीएल ने 28 आश्रितों को दिया नियुक्ति पत्र। Jharkhand उच्च न्यायालय में आयोजित राष्ट्रीय लोक अदालत में सीसीएल ने भाग लिया। मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन सहित अन्य न्यायाधीशों ने चिन्हित 28 आश्रितों को सीसीएल का नियुक्ति पत्र प्रदान किया। साथ ही दो महिला आश्रितों को मॉनेटरी कंपनसेशन प्रदान किया। नियुक्ति पत्र प्राप्त करने वाले में सीसीएल के अरगड़ा, ढोरी, कुजू, बी एंड के, कथरा, हजारीबाग के शामिल थे। शहर में गंदगी दिखे तो करे कंट्रोल रूम को कॉल। स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में अपनी रैंकिंग सुधारने की कोशिश में Ranchi नगर निगम जुट गया है। इसके लिए शनिवार को कंट्रोल रूम का नंबर जीरो छः सौ इक्यावन बाईस डबल जीरो जीरो पच्चीस जारी कर लोगों से शहर में कहीं भी गंदगी होने पर कंट्रोल रूम के नंबर पर शिकायत करने की अपील की है। साथ ही शहर के सभी तिरपन वार्डों के छोटे बड़े मैदानों को साफ करने के लिए निगम ने मेरा शहर साफ हो, इसमें हम सबका हाथ हो अभियान भी शुरू किया है। शनिवार को धुरवा के शालीमार बाजार मैदान को साफ किया गया। मुख्य सचिव की अनुमति बगैर उपायुक्त नहीं छोड़ सकेंगे मुख्यालय। Jharkhand के सभी उपायुक्तों को अब जिला मुख्यालय छोड़ने के लिए मुख्य सचिव से अनुमति लेनी होगी। यानी बिना मुख्य सचिव की अनुमति के राज्य के उपायुक्त अब मुख्यालय नहीं छोड़ सकेंगे। उन्होंने मुख्यालय छोड़ने से पहले लिखित या फोन पर मुख्य सचिव की अनुमति अनिवार्य रूप से लेनी होगी। कार्मिक विभाग की प्रधान सचिव वंदना दादेल की ओर से इस आशय का पत्र सभी उपायुक्तों को भेजा गया है। जानकारी के अनुसार सरकार को कई उपायुक्तों के संबंध में यह सूचना मिली है कि वह मुख्य सचिव की अनुमति लिए बगैर अवकाश ले लेते हैं या मुख्यालय छोड़कर अन्य स्थान पर जाने लगे हैं। स्थिति को देखते हुए कार्मिक विभाग की ओर से अवकाश लेने का नियम स्पष्ट किया गया है। धन्यवाद।